Hello everyone, I am Aarti. I welcome you all to my YouTube channel Aarti English Classes. आज मैं अगेन आपके लिए लेकर आई हूँ कुछ इंपॉर्टेंट Phrases जो कि हमारी डेली कन्वर्सेशन का एक इंसेपरेबल पार्ट है। मीन्स हम इनको अपनी डेली कन्वर्सेशन में यूज़ करते ही करते हैं। तो सबसे पहले हम Phrases को देख लेते हैं सो दैट आपको एक आइडिया हो जाए कि हम कितने इंपॉर्टेंट Phrases को कवर करने वाले हैं। एंड इनकी English तो मैं आपको बताऊंगी ही एज आई ऑलवेज डिड, लेकिन पहले इनको हम देख लेते हैं। पहला है कुछ हटके करना। जैसे एग्जाम्पल कि इस बार मैं कुछ हटके करने वाला हूँ, वह हमेशा कुछ हटके ही करता है, राइट। ऐसे sentences. किसी पर जाना, किसी पर जाना जैसे कि खाना बनाने के मामले में वह अपनी ग्रैंड मदर पे गई है, तुम बिल्कुल अपने पापा पर गए हो, ठीक है, वह लंबाई में अपनी मम्मी पर गई है, ऐसे sentences. नेक्स्ट है उल्लू बनाना, जैसे कि तुम मुझे बहुत उल्लू बना चुके, मुझे उल्लू बनाना बंद करो, तुम उल्लू बनते ही रहते हो, राइट, ऐसे sentences. पहेलियाँ बुझाना, अब देखिए पहेलियाँ बुझाने को हम ऐसे भी बोल सकते हैं, वो हमारे हिंदी की कन्वर्सेशन के ऊपर डिपेंड करता है कि हम इनमें से क्या यूज़ करते हैं। जैसे कि साफ साफ बोलो, पहेलियाँ बुझाना बंद करो, मुझे पहेलियाँ बुझाने की आदत नहीं है। या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि मुझे घुमा फिरा के बात कहने की आदत नहीं है। या फिर ऐसे भी हम बोल सकते हैं कोई सेंटेंस, बात को घुमा फिरा के कहना बंद करो, जो भी कहना है साफ साफ कहो, राइट, ऐसे sentences. बर्दाश्त नहीं है या फिर था, पास्ट में भी यूज़ कर सकते हैं, प्रेजेंट में भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे अब देखिए, अब आपको हो गया कि मैम बर्दाश्त करना तो बहुत ईजी सा वर्ड है, ये तो हमें पता है कि English में इसके लिए दो वर्ब यूज़ होती है। फर्स्ट वर्ब है बियर, सेकेंड वर्ब है टॉलरेट करना। लेकिन देखिए हम एडवांस्ड English पढ़ रहे हैं, ठीक है, और एडवांस्ड English का मोटिव ही यही होता है कि हम कुछ ऐसे Phrases या फिर कुछ ऐसे वर्ड्स यूज़ करें ताकि हमारी जो English है वो बहुत ज़्यादा इम्प्रेसिव हो जाए, ठीक है, कुछ हटके यूज़ किया जाता है एडवांस्ड English में। तो यहाँ पे भी मैं आज आपको बर्दाश्त नहीं है या फिर बर्दाश्त नहीं था, इसके लिए एक इंपॉर्टेंट फ्रेज आपको बताने वाली हूँ। अगर आप उसको यूज़ करोगे तो I think आपकी जो स्पीकिंग होगी वो काफ़ी इंप्रेसिव होगी, राइट, और सामने वालों को अट्रैक्ट करेगी एंड लगेगा यस भाई सामने आता है इसको कुछ ना कुछ, राइट। तो होप ये देखकर तो आपने अंदाज़ा लगा ही लिया होगा कि आज हम कितने इंपॉर्टेंट Phrases कवर करने वाले हैं। तो चलिए देर किस बात के स्टार्ट करते हैं आज की video without wasting any time. Let's begin. यह पहला फ्रेज है कुछ हटके करना। अब देखिए यहाँ पे कुछ हटके करना भी हो सकता है या फिर हम यहाँ पे कुछ हटके सोचना, राइट। इसके लिए हम ऐसा थोड़ा है कि कुछ हटके किया जाएगा तो ही यूज़ होगा, नहीं, कुछ हटके अगर सोचा जाएगा तो वहाँ पे भी हम सेम ही फ्रेज यूज़ करेंगे, कुछ हटके करना। जैसे कि तुम बिल्कुल हटके सोचते हो, तुम वह है उस, उसके सोचने का तरीका बिल्कुल हटकर है, राइट। तो ऐसे भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए कुछ हटके करना या सोचना, इसके लिए हम फ्रेज यूज़ करते हैं English में है थिंक और do out of the box.
राइट। तो जहाँ पे सोचने की बात होगी तब हम यूज करेंगे think out of the box, और जहाँ पे करने की बात होगी वहाँ पे हम यूज करेंगे do out of the box. और याद रखिएगा कि इसमें जो थिंक है एंड जो डू है, मीन्स काम का जो भी वर्ब होगी हमारे सेंटेंस में, उसे हम according to the tense use करेंगे, राइट। अगर फर्स्ट फॉर्म लगनी है तो इन दोनों की ही लगेगी, सेकेंड लगनी है तो इन दोनों की ही लगेगी, एंड अगर आईएनजी लगना है तो भी हम इन्हीं में ही यूज करेंगे, राइट। तो एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो पहला एग्जाम्पल है मैं कुछ हटके करना चाहता हूँ। अब देखिए ये जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, और आपको पता ही होगा कि पॉजिटिव सेंटेंस है, पॉजिटिव सेंटेंस में हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं और अगर सब्जेक्ट सिंगुलर नंबर होता है तो वर्ब में एस एस लगाते हैं, राइट। अब चलो देखते हैं। तो मैं कुछ हटके करना चाहता हूँ तो English में हो जाएगा I want to do something out of the box, right. तो ये सेंटेंस हो गया I want to do something out of the box. I think समझ में आ गया होगा, क्योंकि यहाँ पे करने की बात हो रही है, वर्ब भी हमारे पास में यहाँ पे चाहना था, राइट। नेक्स्ट देखिए, वह हमेशा हटके सोचता है। अब देखिए इसमें केवल एक ही वर्ब है सोचना, इसमें कोई और वर्ब नहीं है, तो इसी को हम अकॉर्डिंग टू द टेंस लगाएंगे। और ये सेंटेंस है प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही सेंटेंस है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में यूज होती है, तो वह सिंगुलर नंबर है, तो हम according to the singular number हम वर्ब में एस एस लगाएंगे। तो ये हो जाएगा he always thinks out of the box, right. तो ये सेंटेंस हो गया है he always thinks out of the box. I think ये आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे थिंक्स क्यों आया। एक और देखिए नेक्स्ट है मैं कुछ हटके करने की सोच रही हूँ। अब देखिए यहाँ पे सोच रही आया है, राइट। तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का सेंटेंस है, इज आर एम का यूज करते हैं और वर्ब में I N G का यूज करते हैं। तो ये हो जाएगा मैं कुछ हटके करने की सोच रही हूँ, I am thinking, because हमें इसको अकॉर्डिंग टू द टेंस लेना है यहाँ पर। I am thinking to do something out of the box, right. I am thinking to do something out of the box, मैं कुछ हटकर करने की सोच रही हूँ, राइट। जैसे अगर फ्यूचर का करते हैं कि मैं इस बार कुछ हटके करूँगा, राइट, इस बार मैं कुछ हटकर करूँगा, I will do something out of the box this time, right. तो ऐसे सेंटेंसेस आप बना सकते हो अपनी कन्वर्सेशन के हिसाब से। तो होप ये आपको फ्रेज समझ में आ गया होगा। तो कुछ हटके करना के लिए हम लगाएंगे do out of the box, और कुछ हटके सोचना इसके लिए हम लगाएंगे think out of the box. तो चलिए नेक्स्ट फ्रेज देख लेते हैं। नेक्स्ट फ्रेज है किसी पर जाना। देखिए किसी पर जाने का मतलब है to be similar to someone, किसी के जैसा दिखाई देना। अब वो किसी के जैसा हम फिजिकल अपीयरेंस में भी दिखाई दे सकते हैं, हम बिहेवियर में भी किसी की तरह के हो सकते हैं, राइट, हम हाइट में भी किसी को रिसेंबल कर सकते हैं। तो जब जहाँ पे इन सब चीज़ों को दिखाया जाए कि आप किसके सिमिलर हो, तब हम यहाँ पे इस फ्रेज को यूज़ करते हैं। और इसके लिए हम एक फ्रेज यूज़ करते हैं दैट इज टेक आफ्टर। अब देखिए वर्ब हम टेक को लेंगे और टेंस के अकॉर्डिंग ही हम टेक को यूज़ करने वाले हैं। और हाँ एक बात और आपको ध्यान रखनी है, ये जितने भी सेंटेंस है कि तुम अपने दादा पे गए हो, तुम वह कुकिंग के मामले में अपनी दादी पर गई है, तुम किस पर गए हो, तो याद रखिएगा जो ये पॉइंट है अच्छे से माइंड में सेट कर लीजिए कि ये वाला जो सेंटेंस होगा ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही बनेगा। गोट इट? तो चलिए पहला एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम अपने पापा पर गए हो, ठीक है, तो तुम अपने पापा पर गए हो, यू, अब यू के साथ हम वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाते हैं और तो ये हो जाएगा you take after your father. तो ये सेंटेंस हो गया है you take after your father, means तुम अपने पापा पर गए हो, या फिर ऐसा भी कह सकते हैं कि तुम अपने पापा के जैसे दिखाई देते हो, या फिर बिहेवियर में भी हो सकता है, राइट। तो कुछ भी हो सकता है, बट आपको टेक आफ्टर का यूज करना है। नेक्स्ट एग्जाम्पल है कुकिंग के मामले में वह अपनी दादी पर गई है, तो ये इंग्लिश में हो जाएगा क्योंकि कौन गई है, वह, यहाँ पे शी की बात हुई, सब्जेक्ट है शी, और present as I told you कि हम इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही सेंटेंस कंसिडर करेंगे, तो ये हो जाएगा she takes after. ये भी आपको पता ही होगा कि प्रेजेंट इंडेफिनिट में सिंगुलर नंबर के साथ में वर्ब में एस या ई एस लगाते हैं, राइट। तो she takes after, और किसके पर गई है, अपनी ग्रैंड मदर पे। She takes after her grandmother in the term of cooking. अब देखिए ये जो के मामले है ये भी एक फ्रेज है और इसके लिए हम फ्रेज यूज करते हैं इन टर्म ऑफ, और किसके टर्म में, यहाँ पे टर्म की बात हो रही है कुकिंग की, in term of cooking, right. तो ये सेंटेंस हो गया she takes after her grandmother in term of cooking. तो ये मामले में, इन टर्म का मीनिंग क्या है, मामले में, और किसके मामले में, कुकिंग के मामले में, ठीक है। यहाँ पे अगर पढ़ाई के मामले में हो जाएगा तो इन टर्म ऑफ स्टडिंग हो जाएगा, ठीक है, या फिर खेलने के मामले में हो तो इन टर्म ऑफ प्लेइंग हो जाएगा। मीन्स यहाँ पे मामले में जो भी होगा वो हम लगाएंगे, right. She takes after her grandmother in term of cooking, right. तो I think ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखिए, तुम किस पर गए हो, है ना। अभी मैंने आपको पता है कि प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही बनाएंगे, किस पर के लिए हम बोलेंगे what, what do you take after. Next है तुम किस पर गए हो, ठीक है, प्रेजेंट इंडेफिनिट में ही बनाएंगे, इंटरोगेटिव सेंटेंस है, who do you take after, right. तो ये सेंटेंस हो गया who do you take after, तुम किस पर गए हो। I think समझ में आ गया होगा। मीन्स जहाँ पे भी हम किसी के बारे में बात करेंगे कि किस पे गए हो तो वहाँ पे हम टेक आफ्टर का यूज करेंगे। होप समझ में आ गया होगा। तो चलिए नेक्स्ट फ्रेज देखते हैं। नेक्स्ट फ्रेज है उल्लू बनाना। अब देखिए उल्लू बनाने के लिए हम एक वर्ब यूज करेंगे ट्रिक।
राइट right, तो हम इसके लिए एक वर्ब यूज करने वाले हैं ट्रिक, और ट्रिक के बाद ऑब्जेक्ट आएगा, मीन जिसे भी उल्लू बनाया जाएगा उसको हम ट्रिक के बाद लिखेंगे। एंड ट्रिक जो है वो अकॉर्डिंग टू द टेंस चलेगी, मीन्स इसी में ही आईएनजी लगानी है अगर हमें यूज करना है अकॉर्डिंग टू द टेंस, इसी की फर्स्ट फॉर्म लगेगी, इसी की सेकंड फॉर्म लगेगी एंड इसी की थर्ड फॉर्म लगेगी। तो देखिए एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। तुमने मुझे उल्लू बनाया, राइट, तुमने मुझे उल्लू बनाया, पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, वर्ब की सेकेंड फॉर्म लगनी है, राइट, तो ये हो जाएगा यू ट्रिक्ड मी, राइट। तो ये सेंटेंस हो गया है यू ट्रिक्ड मी। देखो यहाँ पे ये ट्रिक्ड हमने according to the tense use किया क्योंकि पास्ट टेंस का सेंटेंस है। एंड आफ्टर दैट उल्लू किसे बनाया गया है, मुझे बनाया गया, तो ऑब्जेक्ट है इसमें मुझे, तो हम ये ट्रिक के बाद में लेकर जाएंगे, राइट। अब देखिए नेक्स्ट, मुझे उल्लू बनाना बंद करो। अब ये इंपेरेटिव सेंटेंस है, आपको पता ही होगा, और इंपेरेटिव सेंटेंस में वर्ब स्टार्टिंग में आती है और यहाँ पे ऑलरेडी हमारे पास वर्ब है बंद करो, राइट। एंड बंद करो के लिए हम यूज करेंगे स्टॉप। और आपको पता ही होगा कि जब इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं तो जो पहली वर्ब होती है जिसे हम स्टार्टिंग में यूज़ करते हैं, अगर उसके बाद हमें कोई वर्ब यूज़ करनी हो तो तब हम उसमें आईएनजी का यूज़ करते हैं। मीन्स जो ट्रिक को हम यूज़ करेंगे उसमें आईएनजी लगाएंगे, तो ये हो जाएगा स्टॉप ट्रिकिंग मी, राइट। तो जैसे मैंने आपको बताया है कि जब इंपेरेटिव सेंटेंस है बंद करना, हमारे पास ऑलरेडी वर्ब दी गई है, तो हम उसे स्टार्टिंग में फर्स्ट फॉर्म यूज करेंगे एंड उसके बाद जो वर्ब यूज किया हमने ट्रिक को उसमें आईएनजी लगाएंगे, right, stop tricking me. Next देखिए, वह तुम्हें उल्लू बना रही है। अब देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूस का सेंटेंस है, ठीक है, इज आर एम लगाएंगे और वो में आईएनजी लगेगी, तो ये हो जाएगा शी इज ट्रिकिंग यू, ठीक है, she is tricking you, right, she is tricking you. अगर इसी सेंटेंस को मैं इंटरोगेटिव में बोलूं, क्या तुम मुझे उल्लू बना रहे हो, तो ये हो जाएगा आर यू ट्रिकिंग मी, ठीक है, वह तुम्हें उल्लू बनाएगा, राइट, तो फ्यूचर का हो जाएगा, तो वह तुम्हें उल्लू बनाएगा, ही विल ट्रिक यू। तुम मुझे बहुत उल्लू बना चुके, you have tricked me a lot. तो ऐसे आप इसको अपने सेंटेंसेस में जो भी जिस भी तरीके से यूज करना आप यूज कर सकते हो। बस आपको यही याद रखना है कि उल्लू बनाने के लिए हमें यूज करना है ट्रिक, राइट। होप समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट फेज कर लेते हैं। नेक्स्ट फेज देखिए, नेक्स्ट फेज है पहेलियां बुझाना, या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि घुमा फिरा कर बात करना। अभी एग्जाम्पल जब समझाऊंगी तो आई थिंक आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कैसे हम इसको यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि हम इसे English में क्या कहते हैं। English में इसके लिए हम यूज़ करते हैं टॉक और स्पीक इन रिडल, राइट। तो हम इसके लिए यूज़ करेंगे टॉक, या तो हम टॉक को यूज़ कर सकते हैं क्योंकि बात कहने की बात होगी दोनों में, तो उसके लिए हम टॉक भी लगा सकते हैं, स्पीक भी लगा सकते हैं और इन रिडल, राइट। तो घुमा फिरा के बात करना। एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे पहेलियां मत बुझाओ। बहुत बार ऐसा होता है ना कि हम किसी से इंपॉर्टेंट बात कर रहे होते हैं और वो बात को घुमा फिरा के घुमा फिरा के हमारे सामने बोलता रहता है या बोलती रहती है, तो तब हम सीधा सा जवाब देते हैं कि भाई घुमा फिरा के बात मत कहो, राइट। या फिर हम ये कह सकते हैं कि भाई पहेलियां मत बुझाओ, जो कहना है साफ साफ कहो, ऐसे हम सेंटेंसेस को बोलते हैं। तो यही एग्जाम्पल ले लेते हैं कि पहेलियां मत बुझाओ। अब देखिए Uh, मैंने आपको बहुत बार बताया है कि जब भी ओ पे सेंटेंस एंड होता है तो इंपेरेटिव सेंटेंस होता है, राइट। तो पहेलियाँ मत बुझाओ, और ऐसे सेंटेंसेस में हम वर्ब को स्टार्टिंग में लगाते हैं, लेकिन चूंकि ये नेगेटिव सेंटेंस है, मत बुझाओ, तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे डोंट। तो हम ऐसे बोलेंगे डोंट टॉक इन रिडल, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं कि don't speak in riddle, right. तो ये सेंटेंस हो गया डोंट टॉक इन रिडल, या फिर ऐसे भी कह सकते हैं don't speak in riddle. Next देखिए, मैं घुमा फिरा के बात नहीं करता। अब ये भी प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही सेंटेंस है एंड नेगेटिव सेंटेंस है, तो आपको पता ही होगा do does का यूज करते हैं, तो ये हो जाएगा I don't talk in riddle, right. तो ये सेंटेंस हो गया I don't talk in riddle, मैं घुमा फिरा के बात नहीं करता, ठीक है। या फिर हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि मुझे, अ, ब-, मुझे पहेलियाँ बुझाने की आदत नहीं है। तो अगर मैं ऐसे कहती हूँ कि मुझे पहेलियाँ बुझाने की आदत नहीं है, तो हम कहेंगे I am not in the habit of talking in riddle, right. I am not in the habit of talking in riddle. तो ऐसे भी हम इसको बोल सकते हैं। नेक्स्ट है, तुम घुमा फिरा कर बात क्यों करते हो। अब देखिए प्रेजेंट इंडेफिनिट का ही सेंटेंस है और इंटरोगेटिव सेंटेंस है, तो तुम घुमा फिरा के बात क्यों करते हो, why do you talk in riddle, right. तो ये सेंटेंस हो गया why do you talk in riddle. तो इस तरीके से हम इनको अकॉर्डिंग टू द टेंस बनाएंगे। जैसे भाई उससे बात करने का कोई फायदा नहीं है, वाई, क्योंकि वह बात को घुमा फिरा के बात करेगी, ठीक है। कैसे हम ये फ्यूचर का सेंटेंस मैंने बोला, उससे बात करने का कोई फायदा नहीं है, वह बात को घुमा फिरा के ही बोलेगी। तो there is no use of talking to her because she will talk in riddle, right, because she will talk in riddle. तो पहले सेंटेंस हम कुछ भी बनाएं, लेकिन जिसमें हमें पहेलियाँ बुझाना या फिर घुमा फिरा के बात करने की बात करनी हो, तो तब हम स्पीक या फिर टॉक का ही यूज़ करेंगे उसमें। तो होप समझ में आ गया होगा ये आपको। तो नेक्स्ट फ्रेज देख लेते हैं। नेक्स्ट फ्रेज है बर्दाश्त नहीं कर सकता। देखिए बर्दाश्त नहीं कर सकता को हम ऐसे भी कह सकते हैं कि मुझे बर्दाश्त नहीं है। अगर हम इसको पास में बोले कि मुझे बर्दाश्त नहीं था, राइट, तो हम एक ही सेंटेंस को ऐसे भी कह सकते हैं, जैसे मैं बोल के दिखा देती हूँ। जैसे अगर मैं कहूँ कि मुझे तुम बर्दाश्त नहीं हो, ठीक है, मैं तुम्हें बर्दाश्त नहीं कर सकता, तो ये तो दोनों प्रेजेंट में हम सेम सेंटेंस को ऐसे बोल सकते हैं। और अगर पास्ट की बात करें तो भाई मैं तुम्हें और बर्दाश्त नहीं कर सकता था, मुझे तुम और बर्दाश्त नहीं थी या नहीं थे, ठीक है, तो ऐसे बोल सकते हैं। तो इन दोनों में से किसी भी तरीके से हम सेंटेंस को बोल सकते हैं, राइट। और इसके लिए हम फ्रेज यूज़ करते हैं, अगर हम प्रेजेंट में बोलेंगे तो कांट स्टैंड यूज़ करेंगे, एंड अगर हम पास्ट में बोलेंगे तो कुड नॉट स्टैंड हम यूज़ करेंगे।
Right right, तो हम अगर प्रेजेंट का बोल रहे हैं तो देखिए अब आप ये मत सोचेगा कि इसमें सकता तो आया ही नहीं है, तो अब हम इसमें तो कांट तो यूज़ नहीं कर सकते, क्योंकि बहुत सारे लर्नर्स के माइंड में ये होता है ना कि जहाँ पे सकता आया है तो वहीं पे कैन यूज़ करना है। तो भाई अगर आपके माइंड में भी ये थ्योरी बनी हुई है कैन कुड को लेकर तो आप वो निकाल दीजिए। बहुत सारे ऐसे सेंटेंसेस हम बोलते हैं अपनी डेली लाइफ में जहाँ पे ये वाला लॉजिक काम नहीं करता। हमें सेंटेंस के सेंस को पहचानना होता है और उसी के अकॉर्डिंग यूज़ करना होता है, राइट। तो अगर आप ऐसे बोल रहे हो या फिर ऐसे बोल रहे हो तो आपको कांट का ही यूज़ करना है, पास्ट का है तो कुडंट का यूज़ करना है। तो देखिए प्रेजेंट का होगा तो कांट स्टैंड का यूज़ करेंगे एंड पास्ट का होगा तो कुड नॉट स्टैंड का यूज़ करेंगे। इसके बाद आएगा ऑब्जेक्ट, मीन्स जिसके, जिसको भी बर्दाश्त नहीं कर सकते उसे हम इस फ्रेज के बाद में लिखेंगे। एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो फर्स्ट एग्जाम्पल ले लेते हैं, मैं तुम्हें अब और बर्दाश्त नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये हो जाएगा I can't stand you any more, right. तो ये सेंटेंस हो गया I can't stand you any more. अब देखिए हमने वो यूज़ किया, सबसे पहले हमने सब्जेक्ट लिखा और चूंकि प्रेजेंट का सेंटेंस है तो हमने कांट स्टैंड यूज़ किया, ऑब्जेक्ट है यू एंड अब के लिए हम यूज़ करेंगे any more, I can't stand you any more. Next देखिए, मुझे उसकी बात बर्दाश्त नहीं थी, तो ये मैंने पास्ट का ले लिया है। प्रेजेंट में भी आप बोल सकते हो कि भाई मुझे तुम्हारी बात बर्दाश्त नहीं है, मुझे उसकी बात बर्दाश्त नहीं होती, ऐसे भी आप सेंटेंस को बोल सकते हो। तो मुझे उसकी बात बर्दाश्त नहीं है, सब्जेक्ट है इसमें आए, तो ये हो जाएगा I could not stand her talks, right. तो ये सेंटेंस हो गया I could not stand her talks, तो पास्ट की हो गई ये बात है। अब ये देखिए, मुझे बेहुदी बात पसंद नहीं है। बहुत बार हमारे सामने कोई बकवास करता रहता है, बकवास करता है, तो फिर लास्ट में हमें बोला भाई देखो बेहुदी बात करना बंद करो, है ना। एंड मुझे बेहुदी बात अच्छी नहीं लगती, मुझे बेहुदी बात बर्दाश्त नहीं है। ये इंग्लिश में हो जाएगा I can't stand nonsense talk. तो ये सेंटेंस हो गया I can't stand nonsense talks, मुझे बेहुदी बात पसंद नहीं है। तो जब भी आपको बर्दाश्त नहीं कर सकता, बर्दाश्त नहीं है, ऐसे सेंटेंसेस बोलने हो तो जस्ट आपको यूज करना है कांट स्टैंड या फिर couldn't stand and after that object. तो होप जितने भी सारे के सारे मैंने Phrases आज आपको कराए हैं सारे आपको समझ में आ गए होंगे, तो आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। एंड इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care, stay healthy and keep learning.